हेलो तो स्वागत है आप सबका आप ही के channel Dk Parth YouTube channel पर। हम आप आपके लिए Biology का topic Kingdom Classification लेकर आए हैं। हम इसमें आपको बताएंगे karolus linius और Rh Whitaker के जीवों का वर्गीकरण। इसमें देखेंगे five kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia kingdom के बारे में। अगर आप इस टॉपिक को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो बस आपके लिए है। बहुत सारे एग्जाम के लिए भी इसमें से आंसर भी मिलेंगे आपको। तो वीडियो पूरा तभी समझ में आएगा जब आपसे पूरा देखेंगे। तो इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, Dk Parth YouTube चैनल को, एंड बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं किंगडम क्या होता है। जीव विज्ञान में डोमेन के ठीक नीचे दूसरी सबसे उच्च वर्गीकरण रैंक है, जिसे हम बोलते हैं किंगडम। पहले तो संसार में पहले तो बोलते हैं जीव हैं, जीव आते हैं। जीव के नीचे हम इसको देखेंगे डोमेन। डोमेन के अंतर्गत सारे क्लासिफिकेशन के का आर्डर क्लास आ जाते हैं। तो देखेंगे एक डोमेन के अंदर का क्या आते हैं, यहाँ पर किंगडम आएगा, फिर उसके बाद किंगडम के नीचे फाइलम, फाइलम, फिर क्लास का आर्डर, फैमिली, जीनस, स्पेसीज। सबसे लास्ट पायदान है आपका जीनस एंड स्पेसीज। तो जीव विज्ञान में डोमेन के ठीक नीचे सबसे दूसरी रैंक उच्च वर्गीकरण रैंक जिसे बोलते हैं हम किंगडम, जगत। जगत को छोटे समूहों में विभाजित किया जाता है जिन्हें हम फाइला कहते हैं। फाइला किन्हें कहेंगे, जैसे आपका इनको बांटेंगे, किंगडम को क्लासीफाई किया गया है Monera Protista में। तो Monera Protista जो है उसको हम बोले, बोलेंगे एक तरह से फाइला बोलेंगे। तो किंगडम को जो विभाजित किया जाता है छोटे समूह में तो उनको हम क्या बोलेंगे, फाइला बोलेंगे। अब देखते हैं Kingdom Classification. Karolus linius ने केवल प्लांट एंड एनिमल किंगडम को ही वर्गीकृत किया। क्लासिफिकेशन का वर्गीकरण जब हो रहा है तो karolus linius ने सबसे पहले दिया। उन्होंने केवल बताया प्लांट एंड एनिमल किंगडम का वर्गीकृत किया, किंगडम का। जबकि Rh Whitaker ने फाइव किंगडम को वर्गीकृत किया, फाइव किंगडम के बारे में बताया, पांच जगत के बारे में। उसमें से पहला है आपका Monera जगत, Protista, Fungi, Plantae and animals. तो Monera में आपका बैक्टीरिया वाले जीव आ जाएंगे, Protista में आपका अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना जैसे जीव आ जाएंगे पानी वाले, और भी अधिकतर जीव आएंगे आपका। उसके बाद Fungi में आपका मशरूम आ जाएगा, ईस्ट आ जाएगा, खमीर आ जाएगा। प्लांट में आपका पेड़ पौधे, एनिमल में आपके छोटे से लेके बड़े जीव और आ जाएंगे। तो ये आपका फाइव Kingdom Classification है। इसमें आप Monera, Protista, Fungi, plant and animal. अब ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन देखते हैं कि आपका फाइव Kingdom Classification जो है उसमें कैसे आपका आता है, कौन कौन में आते हैं। ऑर्गेनिज्म को दो भागों में बांटा गया है, पहला prokaryotic and eukaryotic. Prokaryotic cell वो होते हैं जिनमें अंदर केंद्रक नहीं पाया जाता है। जो केंद्रक जिसके जिस सेल के अंदर नहीं आता है उसको हम प्रोकैरियोटिक सेल बोलेंगे। जिस केंद्रक के अंदर जिस सेल के अंदर केंद्रक आएगा उसको हम यूकैरियोटिक सेल बोलेंगे। तो प्रोकैरियोटिक सेल जो होता है उसमें आपका आ जाता है Monera kingdom. Monera kingdom वही बैक्टीरिया वाला किंगडम जिसमें बैक्टीरिया वाले जीव आते हैं। एंड यूकैरियोटिक सेल में दो तरफ को बांटा गया है, यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर का मतलब एक कोशिकीय जीव एंड मल्टीसेलुलर मतलब एक से अधिक कोशिका वाले जीव। तो यूनिसेलुलर में आपका Protista वाले जीव आ जाएंगे, जैसे Protista वाले जिसमें केवल एक कोशिकीय जीव होंगे वो भी यूकैरियोटिक होंगे, क्योंकि एक कोशिका होगी लेकिन यूकैरियोटिक होगी क्योंकि उस कोशिका के अंदर केंद्रक पाया जाएगा। जिस कोशिका के अंदर केंद्रक पाया जाएगा उसको हम बोलेंगे यूकैरियोटिक सेल। यूनिसेलुलर होता है यूकैरियोटिक एक कोशिकीय सेल बोलेंगे। तो उसमें आपका Protista या Protista में आपका अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना आ जाएगा। एंड यूकैरियोटिक का ही दूसरा नंदे रूप है आपका एक मल्टी सेलुलर। मल्टी सेलुलर का मतलब एक से अधिक कोशिका का जो बना हो जीव उसको हम बोलेंगे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। मल्टी सेलुलर में दो तरह के जीव आएंगे, एक सेल वाल वाले आएंगे, एक विदाउट सेल वाल वाले आएंगे। सेल वाल वाले जिसमें कोशिका भित्ति हो, कोशिका भित्ति वाले जीव को हम बोलेंगे आपका प्लांट आ जाएगा, Fungi आ जाएगा। प्लांट और फोटोट्रॉपिक आ जाएगा क्लास में, एंड Fungi जो आएगा हेट्रोट्रॉपिक आ जाएगा। फोटोट्रॉपिक का मतलब जो भोजन अपना सूर्य के प्रकाश से स्वयं बनाते हैं उसको हम बोलते हैं फोटोट्रॉपिक। उस, उसमें आपका आपका प्लांट, प्लांट अपना भोजन सूर्य के रोशनी से ही बनाते हैं, अपना पोषण करते हैं। हेट्रोट्रॉपिक Fungi आएगा। ये क्या होता है, ये, ये विषम पोषी होता है, ये एनिमल एंड पौधों दोनों पर निर्भर। अब देखते हैं Monera जगत के बारे में। Monera किंगडम के अंतर्गत बैक्टीरिया वाले जीव आते हैं। इनके आकार के आधार पर इन्हें चार प्रकार में बांटा गया है। पहला कोकस वाले बैक्टीरिया ये गोलाकार होते हैं। बैसिलस वाले बैक्टीरिया ये रॉड शेप्ड छड़ के आकार के होते हैं। विब्रियम वाले बैक्टीरिया एक आपका होता है कॉमा शेप्ड बैक्टीरिया, यानी कामा जो लगाते हैं हम वैसे आकार के होते हैं। स्पाइरलम का सर्पिल आकार के होते हैं। तो Monera जगत में बैक्टीरिया वाले जीव आते हैं। ये देख लेते हैं कौन कौन से बैक्टीरिया देख लिए। तो ये क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं। प्रोकैरियोटिक वाले जीव जिनके ऐसी कोशिका जिनके अंदर सेल केंद्रक नहीं होता है, उस तरह की ये सेल होते हैं और इनकी कोशिका भित्ति होती है। अब देखते हैं Monera जगत की विशेषताएं। Monera जगत की विशेषताएं हैं, बैक्टीरिया हर जगह पाए जाते हैं। इनकी प्रकृति बहुत सूक्ष्म होती है, सो स्वयं आंखों से देखेंगे तो नहीं दिखाई देंगे, इसके लिए इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। बहुत ही ये छोटे होते हैं। उनके पास एक कोशिका भित्ति होती है और वे प्रोकैरियोटिक होते हैं, यानी प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं और कोशिका भित्ति होती है। उसके बाद इनके सेल वाल अमाइनो एसिड, इनकी जो कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, अमाइनो एसिड की बनी होती है एंड पॉलीसैकेराइड से बनी होती है। तो देख लीजिए Monera की विशेषताएं Monera जगत की। Monera जगत में कौन कौन से जीव आते हैं। अब देखते हैं Protista जगत को, Protista किंगडम को। Protista किंगडम यह यूनिसेलुलर एंड यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। तो ये कौन से कैसे जीव होते हैं, यूनिसेलुलर यानी कि एक कोश की होते हैं। उसके बाद ये यूकैरियोटिक सेल होते हैं। यूकैरियोटिक सेल का मतलब ऐसी सेल जिसके अंदर केंद्रक होता है। केंद्रक में क्या होता है, डीएनए आरएनए होता है। तो ये एक कोशिकीय होते हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये इनका गमन कैसे होता है, इनमें कौन कौन से जीव आते हैं? एक आता है आपका अमीबा आता है, पैरामीशियम आता है, यूग्लीना होते हैं, और भी जीव आते हैं जो कि पानी में रहते हैं। ये इनका गमन कैसे होता है? सिलिया एंड फ्लैजेला के द्वारा होता है। इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्शन मतलब अपना अंडे टूट कर अपनी संख्या बढ़ाने, इनका जो संख्या कैसे बढ़ेगा, रिप्रोडक्शन कैसे होगा, ये सेल फ्यूजन के द्वारा होता है, यानी कि इनकी कोशिका टूट कर अलग हो जाती है, इससे इनका एक अलग जीव बन जाता है। अलग से जीव आते हैं, अमीबा, पैरामीशियम एंड यूग्लीना आता है। ये यूनिस एक कोशिकीय एंड यूकैरियोटिक जीव होते हैं। इनका गमन फ्लैजेला एंड सिलिया से होता है। अब देखते हैं हम Fungi जग, Fungi kingdom. Fungi kingdom देखते हैं कि इसमें क्या होते हैं। Fungi किंगडम में मोल्ड्स आते हैं, मशरूम और ईस्ट आता है। इसमें कौन से जीव आते हैं? आपका मोल्ड आएगा, मशरूम आएगा एंड ईस्ट खमीर आएगा। ये कैसे होते हैं? आकार में पतले लंबे धागे जैसी संरचनाएं शामिल है इनमें, और इनको ऐसे इसे इनके क्या कहा जाता है? हाइफे कहा जाता है। ऐसी संरचनाओं को क्या बोला जाता है? हाइफे कहेंगे इनके स्ट्रक्चर को। इन हाइफे के जाल को माइसेलियम बोलते हैं, माइसेलियम कहते हैं। Fungi सेल वाल जो होता है, इनकी जो कोशिका भित्ति होती है किसकी बनी होती है? पॉलीसैकेराइड एंड काइटिन की बनी होता है। अगर किसी एग्जाम में आपको पढ़ने पूछे तो कोशिका भित्ति कवक की कैसी बनती है, इनको कवक बोलते हैं हिंदी में। Fungi की कवक कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? बोलेंगे पॉलीसैकेराइड एंड काइटिन की। ये मृतोपजीवी होती है, मरे मरे हुए जीवों पर अपना भोजन करते हैं एंड अपना पोषण करते हैं। तो अब देखते हैं नेक्स्ट किंगडम। अब देखते हैं Plantae किंगडम के बारे में। ये सभी यूकैरियोटिक होते हैं। यूकैरियोटिक का मतलब ये यूकैरियोटिक सेल होते हैं, इनमें सेल केंद्रक होता है एंड इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। ऐसे जीवों में क्या पाया जाता है? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट क्या करता है? इनकी जो पत्तियां जो होती हैं इनको हरा करने का काम करता है क्लोरोप्लास्ट, जिसको हम हिंदी में हरित लवक बोलते हैं। ये स्वपोषी होते हैं, कुछ विषमपोषी होते हैं। स्वपोषी का मतलब ये अपना भोजन स्वयं से बनाकर अपना पोषण करते हैं सूर्य के प्रकाश द्वारा। और कुछ विषमपोषी भी होते हैं, ऐसे पौधे पेड़ पौधे होते हैं जो अपना विषमपोषी यानी वो दूसरों पर भी निर्भर होते हैं, प्लांट एंड एनिमल पर भी निर्भर होते हैं। इनकी कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। इनकी जो सेल वाल होती है वो किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है, जो बहुत कठोर होती है। तो हमने देख लिया प्लांट किंगडम के बारे में। आप देखते हैं Animalia kingdom. Animalia kingdom क्या होता है? Animalia किंगडम में मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक हेटेरोट्रॉफिक जीव होते हैं। ये क्या होते हैं? मल्टी सेलुलर यानी इनमें एक से अधिक कोशिकाएं होती हैं और यूकैरियोटिक होते हैं। उसके बाद क्या होता है? हेटेरोट्रॉफिक जीव होते हैं। हेटेरोट्रॉफिक का मतलब ये विषमपोषी होते हैं। इनका भोजन एनिमल एंड प्लांट दोनों तरह से दोनों के द्वारा ही करते हैं, तो इनको बोलते हैं हेटेरोट्रॉफिक जीव। इन इनकी कोशिका भित्ति नहीं होती। इनमें जो कोशिका के जो आवरण होता है वो बना होता है सेल मेम्ब्रेन का। Animalia किंगडम जीव डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड ऑन plant. ये प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्लांट पे ही निर्भर होते हैं। इनमें कौन कौन से जीव आता है? आपका पक्षी आ जाएगा, सांप आ जाएगा, हाथी, मनुष्य, मछली, पानी में मेढक, सभी जीव इसमें आ जाएंगे।
तो उम्मीद होगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट करते हुए जाइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। अगर पसंद आ रही है तो एक बार बोलिए कि वीडियो अच्छी है तो हम आपको इसी तरह वीडियो बनाएंगे। अगर नहीं पसंद है तो वो भी बताइए, ताकि हम अपना समझाने का तरीका रूट चेंज करें एंड आपको अच्छी वीडियो प्रस्तुत करें। तो उम्मीद होगा वीडियो पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।